Welcome to JAY STUDY, हमारा प्रयास आपकी सफलता। आज है 14 जून और इस वीडियो में आज हम डिस्कस करेंगे 14 जून 2020 से जुड़े करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स को एक बेहतर तरीके से सीखेंगे, साथ में वर्तमान की घटनाओं को स्वयं को अपडेट करते चलेंगे और एक रिवीजन के माध्यम से स्टैटिक पार्ट को भी पढ़ते चलेंगे। आज का थंबनेल पर जो प्रश्न आप पढ़ पा रहे हैं, बाल श्रमिक विद्या योजना की शुरुआत की है, यानी कि उस राज्य सरकार का नाम बताना है इसमें जिस राज्य सरकार ने बाल श्रमिक विद्या योजना स्टार्ट की है। तो ये प्रश्न आपके लिए है। इस प्रश्न को वीडियो में भी डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले यह है कि इस वीडियो का जो आंसर आपको देना है वो वीडियो के जस्ट नीचे कमेंट बॉक्स में देना है और आंसर के साथ साथ इस पे आप जितना अधिक लिख सकते हैं उसे भी बताना है। ये क्या करेगी, इसमें किसे लाभ होगा, जिस राज्य ने इसे स्टार्ट किया है उसके मुख्यमंत्री कौन हैं, उसके राज्यपाल कौन हैं, उसके प्रथम मुख्यमंत्री कौन रहे थे, ये सभी जितना भी आप अधिक से अधिक लिख सकते हैं डिटेल में लिखिएगा। क्लियर? ताकि आपकी रीडिंग स्किल भी बहुत बढ़िया हो जाए, आप चीज़ों से अवेयर भी हो जाएं और आपका रिवीजन भी हो जाए। तो आइए आज का सेशन प्रारंभ करते हैं। लेकिन सेशन को प्रारंभ करने के साथ एक चीज़ और, अगर आप इस पूरे सेशन का वीडियो प्राप्त, इस पूरे वीडियो सेशन का पीडीएफ अगर आप प्राप्त करना चाहते हैं, जितने भी क्वेश्चन हैं 15-16 क्वेश्चन इसमें रहेंगे, इनका अगर आप पीडीएफ चाहते हैं तो आपके पास एक ऑप्शन है। आप डेस्कटॉप पे हो, लैपटॉप पे हो, मोबाइल फ़ोन पे हो, आप Telegram सर्च कीजिए। Telegram पर हमारा चैनल सर्च कीजिए JAY STUDY official के नाम से। वहाँ जाके आप इसका उस चैनल को ज्वाइन कर लीजिए और उसके बाद प्रतिदिन का पीडीएफ वहाँ से आप प्राप्त करिएगा। ठीक है, ये पीडीएफ प्राप्त करने का तरीका था। दूसरी चीज़, आप लाइव क्लासेस लेना चाहते हैं तो अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर कर दीजिए। जैसे ही आप चैनल सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर करेंगे, आपके पास एक एसएमएस आएगा। उस एसएमएस में आपको लाइव क्लासेस का शेड्यूल मिल जाएगा। क्लियर है? आइए अब प्रारंभ कर लेते हैं आज का सेशन और प्रश्न संख्या एक।
हाल ही में भारतीय फुटबॉल टीम ने फीफा द्वारा जारी ताज़ा रैंकिंग में अपना कौन सा स्थान बरकरार रखा है? अब ऑप्शन पढ़ लीजिए। मुझे उम्मीद है आपने पांचों ऑप्शन पढ़ लिए होंगे। अब सही आंसर सुनिए। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन ए, यानी कि 108वां स्थान बरकरार रखा है। अब इसका सॉल्यूशन समझिएगा क्या, किस प्रकार से हम इसे लीनियर फॉर्मेट में याद कर सकते हैं। मानो मुझे ये अच्छा नहीं लगता कि मैं क्वेश्चन आंसर पढ़ूं, मैं तो सीधे सीधे एक पंक्ति में पढ़ना चाहूँगा, तो उसके लिए भी आपका सॉल्यूशन दिया गया है। India football team retain its 108 spot in the latest FIFA ranking. Clear है? अब कुछ स्टेटिक पार्ट। फीफा का मुख्यालय ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है और जियानी, जियानी जो है वो इन्फेंटिनो वो फीफा के अध्यक्ष हैं। क्लियर है सभी चीज़ें। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हाल ही में उस राज्य का नाम बताइए जिसने घरेलू हिंसा और दुर्व्यवहार की शिकार महिलाओं की सहायता करने और उन्हें सशक्त बनाने के लिए She Triumphs through respect, equality and empowerment कार्यक्रम शुरू किया है। एक प्रकार से स्त्री कह सकते हैं। ठीक है, ऑप्शन पढ़ लीजिए। उम्मीद है कि आपने सभी ऑप्शन पढ़ लिए होंगे। अब सही आंसर पढ़ लीजिए। तेलंगाना राज्य सरकार, यानी कि ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। अब लीनियर फॉर्मेट में पढ़िएगा। In Telangana, Hyderabad city police along with Hyderabad City Security Council has launched a program called Stree to support and empower women victims of domestic violence and abuse. Clear? अब स्टेटिक में आते हैं।
तेलंगाना सरकार 2 जून को तेलंगाना गठन दिवस के रूप में मनाती है। तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव जी हैं। तेलंगाना के राज्यपाल तमिलिसाई सौंदरराजन जी हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में प्रतिवर्ष एल्बिनिज्म के बारे में लोगों में जागरूक करने और इससे पीड़ित लोगों के मानवाधिकारों के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए किस दिन को अंतर्राष्ट्रीय एल्बिनिज्म यानी कि रंगहीनता जागरूकता दिवस मनाया जाता है? पांचों ऑप्शन पढ़िएगा, पढ़ लिए होंगे। अब सही आंसर सुनिए। सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 13 जून। International Albinism Awareness Day is observed on thirteenth June every year. The day is celebrated annually to bring about awareness among the people about albinism and the human rights of peoples with albinism. यानी कि रंगहीनता जागरूकता दिवस पूछा जाए, अंतर्राष्ट्रीय एल्बिनिज्म जागरूकता दिवस पूछा जाए, आंसर 13 जून रहेगा। इस वर्ष का विषय क्या रहा, यानी कि 2020 का विषय क्या रहा, तो आपका आंसर हो जाएगा मेड टू साइन। क्लियर। चलें अगले प्रश्न की ओर। आइए, कुछ बच्चों का आ, क्या, बहुत सारे बच्चों का ये कहना था सर आप बहुत तेज, बहुत जल्दी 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 चीज़ों को करते हैं, थोड़ा समय दीजिए, आराम से करिए। तो अब मैं आपका भी एक प्रकार से प्रतिक्रिया लेना चाहूँगा। आपको लग रहा है कि सर आप बहुत हल्के चल रहे हैं, तो आप कमेंट करके बताइए और तेज़ चला जाए। आपको लगता है सर आप ठीक चल रहे हैं, तो भी आप कमेंट कर दीजिए, यस सर सही चल, ठीक ठाक है स्पीड। और आपको लगता है थोड़ा फास्ट चलना चाहिए, तो भी आप कमेंट कर दीजिए। दरवाजे सब तरफ से आपके ही खुले हैं, क्यों खोल के रखे हैं? ताकि आप प्रवेश कर सकें। समझ में आ रही होगी चीज़ें। आइए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में उर्दू के मशहूर कवि का नाम बताइए जिनका निधन हो गया, जो वर्ष 1975 में सरकार द्वारा शुरू की गई और उर्दू में प्रकाशित की जाने वाली एकमात्र विज्ञान पत्रिका साइंस की दुनिया के संपादक थे।
साइंस की दुनिया के संपादक पूछे जा रहे हैं। उनका क्या हुआ अभी? निधन हो गया। पांचों ऑप्शन पढ़ लीजिए एक बार। चलिए, उम्मीद है आपने पांचों ऑप्शन पढ़ लिए होंगे। सही आंसर ऑप्शन सी है, आनंद मोहन जुत्सी गुलजार देहलवी। छोटा मोटा नहीं, थोड़ा सा बड़ा नाम है, धैर्य रखो और पढ़ते चलो। आनंद मोहन जुत्सी गुलजार देहलवी। अब समझो, pattern Urdu poet Anand Mohan Zutshi Gulzar Dehlavi passed away. He was the editor of Science Ki Duniya, the only science magazine published in Urdu by the government, which was launched in 1975. यानी कब इसे शुरू किया गया था? 1975। आनंद मोहन जुत्सी गुलजार देहलवी जो थे वो समूचे भारत में उर्दू स्कूलों की स्थापना का श्रेय भी दिया जाता है इन्हीं को। इसके अलावा वह 30 के दशक में स्कूल में पढ़ने के साथ साथ स्वतंत्रता आंदोलन से भी जुड़े थे, इसलिए भी इन्हें जाना जाता है। मशहूर कवि भी थे, इसलिए भी इन्हें जाना जाता है। आइए आगे। हाल ही में किस राज्य में बाल श्रमिकों को शिक्षित करने के लिए बाल श्रमिक विद्या योजना शुरू की गई है? आ गया ना वही प्रश्न, बाल श्रमिक विद्या योजना किसके लिए है? बाल श्रमिकों को शिक्षित करने के लिए है। ऑप्शन पढ़ लीजिए। सही आंसर ऑप्शन नंबर ई है। कुछ बच्चे कहेंगे सर जो थंबनेल पर क्वेश्चन था वहाँ तो चार ऑप्शन थे या पांच ऑप्शन है, तो ये सब आपकी सोचने की क्षमता पर डिपेंड करता है। ऑप्शन चार हो, ऑप्शन पाँच हो, आपको कोई फर्क नहीं पड़ता। Uttar Pradesh chief minister Yogi Adityanath has launched Bal Shramik Vidya Yojana to educate child labours in the state. This scheme has launched on the occasion of the International Child Labour Prohibition Day. Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं और उत्तर प्रदेश के राज्यपाल आनंदीबेन पटेल हैं। चलते हैं आगे। हाल ही में भारतीय अमेरिकी मृदा वैज्ञानिक डैश को इस वर्ष के लिए प्रतिष्ठित विश्व खाद्य पुरस्कार दिए जाने की घोषणा की गई है।
सही आंसर ऑप्शन नंबर बी, यानी कि कौन है? रतन लाल। ठीक है। Indian American soil scientist Rattan Lal was named this year's prestigious World Food Prize 2020, यानी कि 2020। He has been awarded for developing and mainstreaming a soil-centric approach to increasing food production that con-, uh, conserves natural resources and mitigates climate change. उन्हें पुरस्कार राशि के रूप में 2,50,000 अमेरिकी डॉलर दिए जाएंगे। समझ में आया? अब अगले चलते हैं अगले प्रश्न पर। हाल ही में डैश पूरी तरह डिजिटल होने वाला निर्माण क्षेत्र का पहला संगठन बन गया है। सही आंसर ऑप्शन बी है, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण पूरी तरह कैसा हो गया है? Digital. The National Highway Authority of India has become the first development decision, sorry, division to go fully digital. NHAI has propelled cloud-based and artificial intelligence powered big data analytics platform, data lake and project management software considering the dangerous coronavirus pandemic. चलिए आगे। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री कौन है? नितिन जयराम गडकरी। नाई की स्थापना कब हुई थी? 1988। नाई के अध्यक्ष कौन है? सुखबीर सिंह संधू। आइए अगले प्रश्न पर। हाल ही में किस राज्य ने दिव्यांग आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को कोरोना योद्धाओं का दर्जा दिया है? सही आंसर है Madhya Pradesh. Madhya Pradesh government gives corona warriors status to Divyang Anganwadi workers. These Divyang Anganwadi workers are playing an important role in the state during the ongoing corona crisis. समझ में आई है? अंग्रेजी पल्ले भी ना पड़े ना तो उल्ले हिंदी हिंदी तो पढ़ रही होगी, और दोनों में से कोई भी समझ में ना आ रही हो तो गालियाँ लिख देना कमेंट बॉक्स में, हम समझ लेंगे, ठीक है ना।
मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, मध्य प्रदेश के राज्यपाल लालजी टंडन। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान मध्य भारतीय राज्य मध्य प्रदेश में है। यह बायोडायवर्सिटी पार्क रॉयल बंगाल बाघों की बड़ी आबादी के लिए जाना जाता है, जिन्हें विशेष रूप से केंद्रीय ताला क्षेत्र में आसानी से देखा जा सकता है। आइए अगले प्रश्न की ओर। हाल ही में उस राज्य का नाम बताइए जो जनजातीय छात्रों के छात्रावासों के लिए आईएसओ प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। सही आंसर है आपका उड़ीसा, यानी कि option B. Odisha has become the first state in the country to receive ISO certification for hostels meant for tribal students. The ST and SC Welfare Department has launched the Mission Suvidya, Mission Suvidya project to provide all the tribal hostels of the state uniform standards of infrastructure, amenities and the human resources. बात करते हैं उड़ीसा की। उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर, उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक। लिख लो, कोई जल्दबाजी नहीं, लिख लो। उड़ीसा के राज्यपाल गणेशी लाल। आइए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय एल्बिनिज्म जागरूकता दिवस 2020 का विषय क्या था? बताया था ना अभी क्वेश्चन में, made to shine, option number D. The theme of international albinism awareness day 2020 या 2020 लिख देना अगर गलत हो तो कोई बात नहीं है, वैसे 2020 सही है, 2020 कहना गलत है। मेड टू साइन, क्लियर। आइए, हाल ही में कौन सी फुटबॉल टीम नफीफा, नहीं गलत है, पूछो क्यों, लिख देता हूं मैं स्क्रीन पर, नहीं तो जो भी मर्जी होगी क्या जाओगे। नफीफा नहीं, ने फीफा, ठीक है, फीफा द्वारा जारी ताज़ा रैंकिंग में सबसे ऊपर है, लिख लिया होगा। अब आगे चलते हैं, वो है आपकी Belgium. Belgium rank first in the latest FIFA ranking. आ गया ना यहाँ, आ जाओ आगे। हाल ही में उस संस्थान का नाम बताइए जिसने इंडिया रैंकिंग 2020 की ओवरऑल श्रेणी में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है।
धैर्य रखो, पढ़ते चलो। सही आंसर है भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान Madras. Indian Institute of Technology Madras has topped in India ranking 2020 of institutions in overall category. हाल ही में Federation International de Football Association यानी कि फीफा कुछ रैंकिंग जारी की थी। बेल्जियम फर्स्ट पर रहा था, लेकिन इसका मुख्यालय कहाँ है? सही आंसर है option number B, Zurich Switzerland. Zurich Switzerland is the headquarters of Federation International de Football Association. हाल ही में किस मंत्रालय ने उच्च शैक्षणिक संस्थानों के लिए इंडिया रैंकिंग्स 2020 जारी की है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ई, मानव संसाधन विकास मंत्रालय। Union Minister of Human Resource Development Ramesh Pokhriyal Nishank has virtually released the fifth edition of India Rankings 2020 of institutions of higher educational institutions in New Delhi. हाल ही में केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर जानते होंगे आप, नहीं जानते हैं तो आज जान जाओ। राष्ट्रीय सहकारिता विकास निगम की विशेष पहल यानी कि सहकार मित्र इंटर्नशिप कार्यक्रम एसआईपी परियोजना का शुभारंभ किया है नरेंद्र सिंह तोमर ने। Union Minister for Agriculture and Farmers Welfare Narendra Singh Tomar has launched Sahakar Mitra internship, या फिर ऐसे पढ़ो Sahakar Mitra scheme on internship programme and initiative by National Cooperative Development Cooperation. कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के राज्य मंत्री कौन है? पुरुषोत्तम रूपाला। राष्ट्रीय सहकारी विकास सहयोग के प्रबंध निदेशक कौन है? सुदीप कुमार नायक। आज का सेशन बहुत स्लो मोड में लेके चले थे। चाहते हैं कि आप लोग अपनी जो भी प्रतिक्रियाएं हैं वो कमेंट बॉक्स में छोड़ते चलें। वीडियो अच्छी लगी है तब ही वीडियो को लाइक करें, और अगर वीडियो अच्छी नहीं लगी है तो वीडियो को डिसलाइक ज़रूर करके जाएं, क्योंकि अगर आप आए और आपने वीडियो देखा, आपने ना तो लाइक किया ना डिसलाइक किया, तो आपका आना और आपका ना आना दोनों समान हो गया।
ये ना सोचें कि मैं वीडियो देख के जा रहा हूँ, सर सोचेंगे या पता चल जाएगा कौन बच्चा लाइक करके गया, कौन डिसलाइक करके गया। ऐसा कुछ नहीं है, आपकी लाइक और डिसलाइक किसी को पता नहीं चलेगा, आपकी प्रतिक्रिया आपके पास ही रहेगी। लेकिन अगर वीडियो को शेयर कर दोगे तो आपके साथ साथ आपके संग साथी भी करंट अफेयर से अवेयर हो जाएंगे। ये ना सोचें कि सब पढ़ रहे हैं, कोई नहीं पढ़ रहा है, सब आगे बढ़ रहे हैं, इसलिए आप इसे शेयर ज़रूर कर दें। अगली वीडियो में बहुत जल्द आपके साथ एक बार फिर से जुड़ेंगे। Thank you for watching this video.